नमस्कार मैं आशुतोष कुमार, इन्खबर.com में आप सभी दर्शोगोगा स्वागत है। हम आज बात करेंगे गौरी लंकेश की, एक साल आज हो गए है। 2017 की 5 सिप्टेंबर का वो दिन था। कहा जाता है कि बैंगलोर में उस वक्त थोड़ी बारिश हो रही थी। और राइट विंग, हिंदुत, आइडिलोजी खिलाफो क्रिटिसाइज करती कि उनके खिलाफ लिखती थी। तो कई दुश्मन में उनके कहे जाते हैं। तो एक साल आज हो गया है, उनकी हत्या उनके घर पे पिल गई थी। दो अपरादी आएं, मोडरसाइकिल बैट कर, जब तक वो दर्वाजा खोली, उससे पहले दो गोलिया उनके सीने में डाप चुकी थी। और कुछी दिन देर में ये पूरे नैशनल मीडिया में आ गया, खबर बन गई की गौरी लंकेश की हत्या होई। कि गौरी लंकेश कोई छोटा नाम तो थी नहीं, पत्रकाविता जगत में बड़ा नाम थी। तो पहली थीयोरी आए उसमें कि शायद नकसलियों कि उनकी करीबी के वज़े से उनकी हत्या होई। लेकिन फिर बड़े अधिकारी, बड़ी वरिष्ट और बहुती तेस्तर अधिकारी इस जाच पे आये, बीके सिंग, उन्होंने सबसे पहले स्टेरी के खारिच किया, और राइट विंग, जो दच्छिन पंती विचारधारा है, वो एक एंगल पकड़ा और उस पे ही जाच कि दच्छिन पंती विचारधारा के उन्हीं ने इनकी हत्या की है, तो आज एक साल होने जा रहे हैं, तो कोई बड़ी सफलता हासिल नहीं हो रही थी, और फरवरी का महिना नवीम कुमार नाम का एक बदमाश पकड़ाता है, अवैध हत्यार रखने के, केस में अवैध हत्य है, तो लेकिन जो मडर हुआ था, वो इतने साफ तरीके से हुआ था, कि अपराधी और जो गौरी लंकेश का जो नवीम कुमार जिसने हत्यार सप्ताई किया था, और ये दूसरा वैक्ती जिसने मडर किया है, इन दोनों बीचे कनिक्शन काफी कम था, लेकिन SIT जाच कर रह तो जब उसी गिरफ़तार किया गया तो तदा चला, वो राइट टिंग, संगठन, कुछ है, उन से उसके संबन है, तो उसके गिरफ़तारी हुई, तो फिर वो तूड गया, उसने कहा, उसने अपने SIT की जाच में तूट चुका है, उसने कहा है कि उसी कि कहने पर वो रख् यह जो आप्राधि उसकी हत्या करवाई, और उसने कहा है कि अगर प्रूफ होता है कि राइट ग्रींग संगठन नहीं जो संगठन है सनातिंसंस्था, अगर उसके हत्या मैं शामिल हैं तो उसकी साथ सरकार वहीवार करें जो आतंकी संगठन के साथ करती है, लेकिन एक और बैंगलो, करनाटक में आपको कॉंग्रेसी सरकार थी और विदी विवस्था उसके जिम्मेदारी थी, तो कहीं न कहीं कॉंग्रेस की जिम्मेदारी बनती है, क्यों उसकी विदी विवस्था इसकी मजबूत नहीं थी, कि वहाँ पर कोई इतने बड़े पत्रकार को दो आम आदी आकर गोली मारकर चले जाएंगे, कहीं कैमरा नहीं कहीं सीसी टीवी नहीं, यह बड़ा सवाल है, तो हमें देखना होगा, इंतिजार करना होगा, और इस सवाल हमेशा कायम रखना होगा, कि गोरी लंकेश की हत्या क्यों ही, किसने की, और किस वज़े से थी, तब तक क यह लिए आप देखते रहें, www.incubar.com, और हमेशे हम से लगतार जुड़ेंगे,